भारतीय जनता पार्टी की जो मानसिकता है, वही राजेश वर्मा जी की मानसिकता है। लूटो, खाओ। तो इस तरीके से घोटालेबाज लोगों को अब जनता माफ़ नहीं करेगी, उनको अब आगे बढ़ने का मौका नहीं देगी। बहुत सारे भ्रष्टाचार के आरोप हैं, घोटाले के आरोप हैं और ये आरोप हैं कि पब्लिक से नहीं मिलते थे वो, शीशा चढ़ा करके निकल जाते थे।
भ्रष्टाचार के
पब्लिक अगर कोई कहता था कि हमारा ये काम करवा दीजिए तो वो काम में आनाकानी करते थे और पैसा भी लेकर के काम करते थे।
आज जैसे ही आपको टिकट मिली उसके बाद से लगातार देखा जा रहा था जितने भी प्रत्याशी सब विरोध करने लगे आरोप लगाने लगे।
कुछ प्रत्याशी की दौड़ में रहने वाले लोग पार्टी का विरोध कर रहे हैं, कांग्रेस का विरोध कर रहे हैं, कमलनाथ साहब का विरोध कर रहे हैं, ये हमारे समझ से बाहर है। और जो हमारे साथी विरोध कर रहे हैं, हम उनके पास जाएँगे, हाथ जोड़ेंगे, मेहनत करेंगे, विनती करेंगे और कहेंगे कि ये प्रत्याशी का विरोध नहीं, ये कांग्रेस का विरोध है, कमलनाथ जी का विरोध है, तो कृपया विरोध करना छोड़ करके एक साथ मिल करके चलिए। लेकिन केवल वो लोग, दो चार लोग हैं ऐसे जो विरोध कर रहे हैं, उनके विरोध का कोई असर नहीं होगा।
नमस्कार panna home network में आपका सभी का स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ कादिर। जैसा कि आप सभी को विदित है कि आज डेढ़ सैकड़ा करीब कांग्रेस प्रत्याशियों की सूची जारी हुई जिसमें पवई से मुकेश नायक और पन्ना से पन्ना की गुनौर विधानसभा से जो कि एससी है उसमें जीवनलाल सिद्धार्थ जी का नाम आया है। जीवनलाल जी आज आपका नाम आया है आज आपकी टिकट फाइनल हुई है कितनी खुशी की बात है और क्या किया आपने?
आज मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी द्वारा माननीय कमलनाथ जी एवं अन्य नेताओं द्वारा मुझे यहाँ का प्रत्याशी घोषित किया गया है। इस आधार पर मुझे अत्यंत खुशी हुई है और हम इस खुशी में अपने इष्ट देवी देवताओं के पास जा कर के उनसे उनका आभार व्यक्त किए हैं, धन्यवाद दिए हैं, उनका पुनः जीतने के लिए आशीर्वाद लिया है। और बड़े नेताओं के बीच भी आज ही हम मिलने गए हैं और मिल कर के उनका आशीर्वाद भी प्राप्त किया है।
आज आज जैसे ही आपको टिकट मिली उसके बाद से लगातार देखा जा रहा था जितने भी प्रत्याशी सब विरोध करने लगे आरोप लगाने लगे।
हम जैसे ही घर से निकले हैं, लगातार हमारे समर्थन में हर जगह लोग मिले और सभी ने यह कहा कि यह सीट अब बहुत आसानी से जीत जाएगी और अपार समर्थन प्राप्त हुआ। लेकिन जो हमारे साथी प्रत्याशी की दौड़ में थे, टिकट की दौड़ में थे, उनका अधिकार है, दौड़ना उनका अधिकार है, मंगाना भी उनका अधिकार है, लेकिन वो भी जानते हैं कि पूरे विधानसभा में केवल एक पार्टी से एक ही सिंबल मिलेगा, एक ही व्यक्ति को मिलेगा। तो <clears throat> अब उन्हें उनका अपना विचार है कि अभी अरुण यादव जी आए थे, अरुण यादव जी ने सभी को बराबरी से खड़ा करके और ये संकल्प करवाया था कि आप प्रत्याशी हैं, बीसों प्रत्याशी हैं, लेकिन अगर किसी एक को टिकट दे दिया जाएगा तो उसका अन्य लोग समर्थन करेंगे, विरोध नहीं करेंगे। ये संकल्प अरुण यादव जी अभी जन आक्रोश यात्रा में करवा के गए थे, लेकिन फिर भी कुछ प्रत्याशी की दौड़ में रहने वाले लोग पार्टी का विरोध कर रहे हैं, कांग्रेस का विरोध कर रहे हैं, कमलनाथ साहब का विरोध कर रहे हैं। ये हमारी समझ से बाहर है।
दरअसल पार्टी ने आपको उम्मीदवार तय किया और इसके पहले आप बीएसपी से आते थे। जो स्थानीय नेता हैं या स्थानीय दावेदार हैं, उनका ये कहना है कि बीएसपी से आते हैं इसलिए उन्हें टिकट दे दी, बल्कि कुछ दिन पूर्व उन्हीं के खिलाफ चुनाव लड़े।
बीएसपी में हम थे और बीएसपी में हमने चुनाव भी लड़े, चार चुनाव लड़े और अच्छा मत भी प्राप्त किया। और जैसे ही कमलनाथ साहब की सरकार बनी, हमने ये देखा कि लोकतंत्र और संविधान की सुरक्षा के लिए भारतीय जनता पार्टी को हराना आवश्यक है, कांग्रेस को जिताना आवश्यक है, क्योंकि कांग्रेस के अलावा मध्य प्रदेश में कोई विकल्प नहीं है। इसलिए हमारे बहुजन समाज पार्टी के बहुत सारे नेता बहुजन समाज पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए, उसी में हम शामिल हुए और अपनी कर्तव्यनिष्ठता, ईमानदारी के साथ शामिल हुए। और पाँच साल से लगातार हमने हर पोलिंग में जाकर के काम किया और हर पोलिंग के लोगों ने हमको समर्थन दिया। और दो सौ चौहत्तर पोलिंग में जाकर जब हमने काम किया तो हमको बूथ प्रबंधन का जिलाध्यक्ष भी बनाया गया और उसके बाद हमारे काम को देख करके ऊपर के नेताओं ने हमको प्रदेश का प्रतिनिधि भी बनाया। कुल मिलाकर के जब हमने काम किया तो उन लोगों ने देखा कि कांग्रेस में काम करने वाले लंबे समय से लोग उतना काम नहीं कर पाए जितना कि ये नए आदमी ने काम किया है। इसी से खुश होकर और हमारे काम को देखकर सर्वे में जो जनमत प्राप्त हुआ, सर्वे के आधार पर कमलनाथ साहब ने टिकट फाइनल किया है, तो उसी के आधार पर हमने अपने काम के आधार पर और कमलनाथ साहब के विचारों के आधार पर काम करने के आधार पर टिकट प्राप्त हुआ है। और जो हमारे साथी विरोध कर रहे हैं, हम उनके पास जाएंगे, हाथ जोड़ेंगे, मेहनत करेंगे, विनती करेंगे और कहेंगे कि ये प्रत्याशी का विरोध नहीं, ये कांग्रेस का विरोध है, कमलनाथ जी का विरोध है, तो कृपया विरोध करना छोड़ करके एक साथ मिल करके चलिए और अपने आप को ऐसा ना समझिए कि मैं विधायक नहीं हूँ, मैं आपके साथ हमेशा खड़ा रहूँगा। जो भी आपका काम होगा उस काम को भी मैं आपके साथ तन्मयता से करवाऊँगा। तो ऐसा मैं विचार लेकर के उनके पास जाऊंगा और उनसे मिलूंगा। और कुछ प्रत्याशी मिले भी हैं, साथ में चल भी रहे हैं, हमारे साथ चल करके और कांग्रेस को जिताने का संकल्प भी, भी ले रहे हैं। कुछ प्रत्याशी हमारे साथ चल रहे हैं।
क्या आपके जो सामने प्रतिद्वंदी है भारतीय जनता पार्टी के राजेश वर्मा जी, एक मजे मजाए नेता के मा, माने जाते हैं और आप दरअसल बीएसपी से आते हैं, मानसिकता बीएसपी की कांग्रेस की अलग अलग है। आपको आज गुन्नौर में गए और जो आपके नेता हैं फुंदर चौधरी वगैरह अदर सभी ब्राह्मण विरोधी बातें कर रहे थे आपके लिए, ऐसा क्या?
अब ये उनका विचार है। मेरे साथ आज वर्तमान में अगर विप्र समाज की बात किया जाए तो कांग्रेस के 90 प्रतिशत विप्र हमारे साथ हैं। 90 प्रतिशत आज भी गिनती कर लिया जाए जो कांग्रेस के हैं, लेकिन बीजेपी के लोगों ने इनको बरगला के रखा है और बहुजन समाज पार्टी को ऐसा कह कह करके कि ये बीएसपी से आए हैं, ये बीएसपी से आए हैं। आए तो थे बीएसपी से, लड़े थे कांग्रेस का चुनाव। वो 2008 में उनको सत्रह हज़ार छः सौ पैंतीस वोट मिला था, हमको अट्ठाईस हज़ार एक सौ चौरासी मिला था। अब अगर ऐसा लोग कहते हैं तो उनको ये समझना चाहिए कि बीएसपी और कांग्रेस की विचारधारा लोगों के उसमें कोई अलग नहीं है।
जो कांग्रेस आजकल विरोध कर रही है, क्या कारण है आपका? जो पिछले चुनाव हुए उसमें प्रतिबंधता
हमारे कांग्रेस का कोई व्यक्ति विरोध नहीं कर रहा है, कांग्रेस के पूरे पूरे लोग हमारे साथ हैं।
फुंदर चौधरी
ये तो केवल वो लोग हैं जो प्रत्याशा में थे कि टिकट मुझे मिले और मैं चुनाव जीतूं, लेकिन केवल वो लोग, दो चार लोग हैं ऐसे जो विरोध कर रहे हैं, उनके विरोध का कोई असर नहीं होगा, क्योंकि जनमत हमारे साथ है, पब्लिक हमारे साथ है, जनता जनार्दन हमारे साथ है, हमको आशीर्वाद दे रही है, हमको जन समर्थन प्राप्त।
जो लोग विरोध कर रहे हैं और उनकी ये भी बातें समझ में आ रही कि जब भी प्रत्याशी उन्हें नहीं बनाया गया तो उन्हें हमेशा विरोध किया क्या कांग्रेस का?
अब इसके लिए तो कांग्रेस के लोग उसके प्रमाण दे सकते हैं, मैं इसके बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा।
अभी तो कांग्रेस के हो गए अब तो।
अभी <laughs> अभी हम कांग्रेस में हैं, लेकिन लोगों ने बताया है हमको, हमने हम देखे नहीं है कि उन्होंने विरोध किया है या नहीं किया है। जनपद अध्यक्ष के चुनाव में ज़रूर हमको पता चला कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के लिए अपने तीन जनपद सदस्यों को दिया है और कांग्रेस के समर्थित प्रत्याशी को हराने के लिए ऐसा काम किया है, ऐसा हमको जो है जानकारी है।
फुंदर चौधरी ने
फुंदर चौधरी जी ने, भूतपूर्व विधायक जी ने।
वही वही बुरा वही बुराई कर रहे हैं इसीलिए।
अब कौन बुराई कर रहा है कौन नहीं कर रहा है मुझे नहीं पता। मैं तो कांग्रेस में हूँ और कांग्रेस का काम करूँगा और कांग्रेस की सरकार बनाने के लिए, कमलनाथ साहब को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तन्मयता के साथ जुटा हूँ, जुटा रहूँगा और कांग्रेस को विजयी करवाने के लिए काम कर रहा हूँ।
ये थे कितने कि, हाँ, किस तरीके से चुनाव लड़ेंगे, क्या प्रमुख बातें हैं, किन मुद्दों को लेकर आप जनता के बीच जाएंगे?
जो मुद्दे हैं, कमलनाथ साहब ने जो 11 मुद्दे दिए, 11 वचन दिए, उन पर तो हर जगह बात चलेगी, छिड़ेगी और वो मुद्दे तो रहेंगे ही सर्वोपरि। उसके बाद हमारे जो क्षेत्र के मुद्दे हैं, खासकर शिक्षा का मुद्दा है, खासकर किसानों की सिंचाई का मुद्दा है, जो हमारी ना नहरें हैं, ना ही हमारे यहाँ बांध हैं और ना ही स्टॉप डैम है, तो हम प्रत्येक किसान की सिंचाई की सुविधा के लिए स्टॉप डैम बनवाएंगे, जो नदी और नाले हैं, जिससे हमारा वाटर लेवल बढ़ेगा। और वाटर लेवल बढ़ने के कारण तीन फायदे होंगे, किसानों की सिंचाई होगी, हमको पीने का स्वच्छ जल मिलेगा और मवेशियों को भी जल मिलेगा। इस प्रकार से स्टॉप डैम बना करके हम लोग सिंचाई की सुविधा करवाएंगे, पानी की सुविधा करवाएंगे। साथ ही साथ जो हमारे यहाँ की खासकर आदिवासी समाज की ज़मीन है, ऊबड़ खाबड़ ज़मीन है, औधक नीचा ज़मीन है, जिसमें जोतने बोने की दिक्कत होती है, उसका हम सम-, समतलीकरण करवाएंगे, जो अभी तक सरकार ने नहीं किया है। ये काम हम और शिक्षा विभाग में हम देखते हैं कि जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है तब से सारे स्कूलों की व्यवस्था बिगड़ गई है, टीचरों की व्यवस्था बिगड़ गई है। इसलिए स्कूलों की व्यवस्था भी हम विशेष रूप से अपनी देख रेख में करवाएंगे। और जहां भी हम जाते हैं, चाहे तहसील का मामला हो चाहे पुलिस का मामला हो, रिश्वतखोरी बहुत ज़्यादा चलती है, घोटाले भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो रिश्वतखोरी को भी बंद करवाएंगे और यहाँ पर जो घोटाले होते हैं उन घोटालों पर भी लगाम लगाएंगे। ऐसी अन्य तमाम प्रकार की जो आवश्यकता है हमारे, अ, अमीर गरीब सभी वर्ग के लोगों की, वो सभी समस्याओं को हल करने के लिए हम भरसक कोशिश करेंगे और हमारी सरकार जो करेगी उसको और अच्छे से हम प्रस्तुत करके।
जो जो भ्रष्टाचार के
बहुत सारे भ्रष्टाचार के आरोप हैं, घोटाले के आरोप हैं और ये आरोप हैं कि पब्लिक से नहीं मिलते थे, वो शीशा चढ़ा करके निकल जाते थे। पब्लिक अगर कोई कहता था कि हमारा ये काम करवा दीजिए तो वो काम में आनाकानी करते थे और पैसा भी लेकर के काम करते थे। तो कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी की जो मानसिकता है वही राजेश वर्मा जी की मानसिकता है, लूटो खाओ। तो इस तरीके से घोटालेबाज लोगों को अब जनता माफ़ नहीं करेगी, उनको अब आगे ब-, बढ़ने का मौका नहीं देगी। ये हम, अ, हमारे साथी सब लोगों ने क्षेत्र में जा कर के ये बात हम लोग कर रहे हैं, कोई अपने से बनावटी बात नहीं कर रहे हैं। पब्लिक ऊब चुकी है भारतीय जनता पार्टी के शासन से और परेशान हो चुकी है इनकी नीतियों से। तो चाहे आर्थिक नीति हो, चाहे व्यावसायिक नीति हो, चाहे शैक्षणिक नीति हो, चाहे रोजगार की नीति हो और चाहे महंगाई का मामला हो, चाहे अनेक प्रकार के भ्रष्टाचार या अन्य अत्याचार का मामला हो, बहुत सारे ऐसे मामले हैं जो भारतीय जनता पार्टी ने इस देश को समाप्त करने के लिए, ख़त्म करने के लिए बना के रखे हैं। इस, इस देश की सुरक्षा करना, इस देश को आगे बढ़ाना, यह हम कांग्रेसियों का कर्तव्य बनता है। इसलिए हम सब मिलजुल करके, एकजुट होकर के कांग्रेस की सरकार बनाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के भ्रष्टाचार से सबको मुक्त कराएंगे।
ये थे हमारे साथ जीवनलाल सिद्धार्थ जी, जिन्होंने बताया कि कई सारी चीज़ें हैं जो होने लायक हैं। बाकी राजेश वर्मा पर भी निशाना साधा। और आपसे बता दें दरअसल गुन्नौर विधानसभा के लिए कि गुन्नौर विधानसभा में जीवनलाल सिद्धार्थ जी हैं जो चार बार चुनाव लड़ चुके, चार बार हारे हैं। हारे वर्सेस हारे का मामला है, क्योंकि इसके पहले भी राजेश वर्मा हारे थे, दोनों हारे प्रत्याशी हैं। अब देखना यह है कि आखिर कौन जीतता है।